हेलो दोस्तों, CooStich Channel में आपका स्वागत है। शॉर्ट कुर्ती के साथ ये मैंने लहंगे वाली ड्रेस ली थी, लेकिन इसका घेरा बहुत ही ज़्यादा था क्योंकि इसके अंदर केन जो है काफ़ी ज़्यादा लगी हुई थी। मैंने इसे निकाल दिया था, यहाँ सेंटर में से निकाला था। अब मैं आपको इसका मेज़रमेंट करके बताती हूँ। आपको देखने से ही लग रहा होगा कि इस लहंगे का घेरा कितना ज़्यादा होगा। अब यहाँ से ये टोटल जो है चौदह मीटर केन है, लेकिन मैं चार मीटर निकाल कर यहाँ पर स्टिच करना बताऊँगी। तो सबसे पहले आप इन प्लेट्स को निकाल लें और चार मीटर केन इस तरीके से मेज़रमेंट करके निकाल लें। अगर आप ज़्यादा घेरा पहनना चाहते हैं तो पाँच मीटर भी निकाल सकते हैं। Can को फोल्ड करके यहाँ से इसकी कटिंग कर लेनी है। जो चार मीटर Can की कटिंग की है इस लहंगे के ऊपर मैं स्टिच करना बता रही हूँ और जो बची हुई Can है उसकी भी वीडियो फिर कभी शेयर करूँगी। तो चलिए देखते हैं इसे किस तरीके से स्टिच करें। सबसे पहले आप ऊपर वाले हिस्से को इस तरीके से ऊपर की तरफ कर दें और यहाँ पर दो सेंटर हैं तो इसे एक और फोल्ड करके ऊपर की तरफ करें। हमें Can को सेंटर में स्टिच करना है तो इसे बराबर सेट करते हुए इस तरीके से रख लें। सबसे पहले Can को आप नाप लें, ये बीस इंच है और नीचे वाली साइड जो है तीन इंच ऊपर की तरफ स्टिच हुई थी, तो ये देखिए तीन इंच ही है। और अब हमें Can के ऊपर प्लेट्स किस तरीके से स्टिच करनी है मैं आपको बताती हूँ। पहले ऐसे सिंपल Can के ऊपर प्लेट्स स्टिच थी, लेकिन अब मैं स्कल टाइप प्लेट्स डाल रही हूँ। मैं आपको बताती हूँ। देखिए Can को इस तरीके से उठाकर दूसरी तरफ को करें और एक तरफ से उठाकर अपनी तरफ को करें। एक बार और डालकर दिखाती हूँ। Can को उठाकर पहले आप दूसरी तरफ करें और दूसरी तरफ से उठाकर अपनी तरफ करें और इसी तरीके से Can को स्टिच करना है। जहाँ से मैंने Can को निकाला है वहाँ पर मैंने चौक कलर से निशान लगा दिया है। अब मशीन के ऊपर इसका घेरा काफ़ी ज़्यादा है तो सारे लहंगे को अपनी तरफ करें और जो सिलाई वाली हमने Can को स्टिच करना है दूसरी तरफ को रखते हुए, क्योंकि Can का घेरा काफ़ी ज़्यादा होगा और इन प्लेट्स को डालते जाना है। पहले आप इस तरीके से उठाएं और इसे स्टिच कर लें। अब दूसरी तरफ से उठाकर दूसरी तरफ को रखें और इसे भी स्टिच कर लें। ये स्कल टाइप प्लेट्स इस तरीके से डाली जाती हैं। सारी प्लेट्स को हमें ऐसे ही स्टिच कर लेना है। अगर आपके लहंगा या गाउन का घेरा काफ़ी ज़्यादा है तो आप भी इस तरीके से Can को निकालकर बराबर सेट करते हुए स्टिच कर लें।
सारी प्लेट्स को स्टिच कर लिया है। अब आप गाउन को दूसरी तरफ से आराम से निकालते हुए Can को आधा इंच इस तरीके से फोल्ड करें और जिस कपड़े के ऊपर हमने प्लेट्स को स्टिच किया है उसे बराबर सेट करते हुए आधा आधा इंच पर स्टिचिंग करते जाएं। लेकिन ध्यान रखना है उसी कपड़े के ऊपर ही हमें स्टिच करना है। लहंगे को Can के साथ साइड से भी स्टिच कर लिया है और लहंगा जो है तीन इंच इसकी नीचे वाली साइड से लंबा है। अब मैं इसे पहनकर दिखा रही हूँ। आप देख रहे होंगे इसका घेरा भी बिल्कुल बराबर सेट है और देखने में भी बहुत ही अच्छा लग रहा है। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगे तो मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें। जो मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। Thanks for watching and supporting.